हेलो दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं आटा नूडल्स बोलिए या फिर आटा मैगी बोलिए, नहीं तो फिर इसको आप sewai upma भी बोल सकते हैं। ये सेवैया का बनके तैयार होगा, जो आटा, आटे वाली सेवई होती है उसी से ये बनके तैयार होगा। बच्चों को काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगा, साथ में हेल्दी भी रहेगा। तो वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर बने रहिएगा और बहुत ही ईजी तरीके से ये बन जाएगा। पाँच मिनट में ये बन के तैयार हो जाएगा। आप बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकते हैं, मतलब बेफिक्र होकर, क्योंकि ये आटा से बना हुआ है इसलिए तो ये आटा नूडल है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
दोस्तों, मैं हूं प्रीति और स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। तो कैसे हैं आप सब? स्वस्थ हैं, व्यस्त हैं, मस्त है। तो आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही अलग तरीके से, मतलब आटे से बना हुआ नूडल बच्चे के लिए, जो बहुत ज़्यादा टेस्टी बनके तैयार होगा, या फिर बोलिए सेवई का उपमा, जो भी इसका नाम देना चाहते हैं दीजिए। पाँच मिनट में तैयार हो जाएगा, बच्चों के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्दी होगा। तो वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखिएगा। वीडियो अच्छी लगेगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
तो सबसे पहले यहाँ हम ले लिए हैं पतीले में पानी, मतलब गैस पे पानी गर्म करेंगे गुनगुना होने तक। इसमें हम ऐड करेंगे नमक। तो हल्का सा हम इसमें नमक ऐड कर देंगे ताकि ये अच्छे से पके और साथ में इसके अंदर तक मतलब नमक जाए। और ये आटे वाली सेवई है जो मार्केट में मतलब मिल जाती है, बच्चों को ये खिलाएंगे ना तो फ़ायदेमंद होगा। वैसे हमें पहले नहीं पता था, जब बाबू की तबीयत ख़राब हुई तब मतलब पता चला कि आटे वाली भी मिलती है, मतलब आटे वाली अलग ही होती है, इस वाले सेवई से बहुत ज़्यादा अलग होती है। तो ये आटे वाली सेवियां हैं, तो आप मीठा मतलब बना बना के थक गए हैं तो आप ऐसे बना सकते हैं। उसके बाद यहाँ हम इसको गरम कर लेंगे अच्छे से, मतलब उबाल लेंगे जैसे मैगी उबालते हैं बिल्कुल वैसे ही। और यहाँ हम ये उबाल के छान लेंगे, इसको अलग रख देंगे, मतलब पक जाएगा फिर। तो हम छान लिए हैं। उसके बाद कढ़ाई में हम डाल दिए एक चम्मच तेल, ज़्यादा तेल ऐड नहीं करना है हमें, एक चम्मच ही ऐड करना है। तो यहाँ हम एक चम्मच सरसों का तेल ऐड कर देते हैं और यहाँ एक हरी मिर्च डाल देते हैं। अगर तीखा नहीं पसंद है तो स्किप भी कर सकते हैं। आधी छोटी चम्मच हम जीरा डाल देते हैं और जीरा ऑप्शनल है, अगर नहीं पसंद है तो आप नहीं डालेंगे। उसके बाद यहाँ हम दो बड़े साइज़ के प्याज काटे थे वो डाल देंगे। और क्योंकि यहाँ हम तेल कम डाले थे तो यहाँ हम ऐड कर देते हैं नमक, ताकि प्याज अच्छे से पक जाए और साथ में गल जाए। नमक डालने की वजह से कढ़ाई हमारा जलेगा नहीं और कम तेल में हमारा प्याज भून के तैयार हो जाएगा। तो यहाँ हम देखिए प्याज को भून रहे हैं।
तो प्याज को हम दो मिनट तक भूनेंगे ताकि मतलब ये सॉफ्ट हो जाए और बढ़िया से पक जाए। आप नमक ऐड ज़रूर कर दीजिएगा। नमक से क्या होगा कि जल्दी ये पकेगा और साथ में सॉफ्ट भी हो जाएगा बढ़िया से। तो यहाँ देखिए हम लगातार भून रहे हैं, इसको लो टू मीडियम फ्लेम पे भून रहे हैं। उसके बाद यहाँ देखिए सुनहरा कलर इसमें आ चुका है, मतलब पिंक कलर का ये हो गया है। और इसमें ऐड कर देते हैं दो छोटे साइज़ के टमाटर। टमाटर डालने के बाद फिर हम नमक ऐड करेंगे ताकि ये टमाटर गल जाए, दोनों साथ में पक जाए। और यहाँ फिर हम दोनों को साथ में ही भून लेते हैं। ये देखिए यहाँ पे हम भून लेंगे इसको लो टू मीडियम फ्लेम पे एकदम भूनिएगा, नहीं तो ये फिर जल जाएगा क्योंकि हम तेल इसमें कम ऐड किए हैं। दोनों को हम भून दिए हैं और इसमें हम डाल देते हैं जो नूडल्स हम मतलब तैयार करके रखे थे पका के, वो डाल देंगे। नूडल हम कह रहे हैं ये मतलब सेवैया है, आटे वाली सेवई है, तो इसको हम डाल देते हैं। हल्का सा हम हल्दी डाल दिए हैं ताकि इसमें कलर आ जाए। उसके बाद इसमें कुछ ऐड नहीं करना है। अगर आप चाहें तो जैसे हम प्याज टमाटर डाले हैं उसकी जगह पे आप और भी सारी सब्जियां डाल सकते हैं, जैसे कैप्सिकम हो गया, गाजर हो गया, आप डाल सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। उसके बाद यहाँ हम डाल देते हैं हल्का सा नमक। नमक आप मतलब हिसाब से डालिएगा क्योंकि पहले भी हम नमक उबालते टाइम ऐड किए हैं, साथ में हम प्याज टमाटर डाले फिर भी हम नमक ऐड किए, उसके बाद अभी ऐड कर देते हैं। तो हल्का हल्का थोड़ा थोड़ा नमक डालिएगा और इसको डालने के बाद, सेवैया डालने के बाद हम दो मिनट तक भुनेंगे और ये हमारा सेवई वाला उपमा तैयार है। sewai upma बोलिए या फिर आटा नूडल बोलिए, जो भी आप नाम देना चाहते हैं दे सकते हैं, लेकिन ये टेस्ट बहुत, इसका टेस्ट बहुत बढ़िया लगता है। आप बच्चों को भी इजीली पाँच मिनट में बन के तैयार हो जाएगा। आप नाश्ते में दे सकते हैं, टिफ़िन में दे सकते हैं, उनको काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगा। और आज की वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। और ऐसे ही मतलब आप अलग-अलग तरीके से बना के खाइए, अलग-अलग टेस्ट लीजिए। वैसे हम इसका मीठा बना बना के थक गए तो सोचे कि आज हम कुछ डिफरेंट ट्राई करते हैं, तो आप भी एक बार ज़रूर इसे ट्राई करिएगा। namkeen sewai बोल दीजिए इसको। तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ।